और क्या हाली मेरी दोस्तों मैं आप सभी दोस्तों का श्वेतापाक कलामी स्वाकत के साथ साथ अभी लेंदन करती हूँ आप लुक कैसे हो आज श्वेतापाक कलाम बना बत्वा के त्वारा त्यार पराथे एक पार आपने बत्वा पराथे इस तरीके से बना के त्यार कर लि इसकी बहुत साई रिस्ट पे पहले भी हमने आपके साँछ कियां, आप माय चैनल पिए इन को पुरत करें बत्वा के बनाने पराथे गली India बत्वा की पराठे को बनाने के जिए सबसे पहले आधा किज़ें अमनी बत्वा लेते हैं बत्वा को मार्केट प्रीन चद्रका टुकडा लिया, इसको भी इसी साथ पका के त्यार कर लेते हैं, स्वात के इन साथ थोड़ा सा नमक डाल दिया, इसको कवर करके, गैस के लो टो मीडियम फ्लेम पे करीब 3-4 मिनट तक पका के त्यार कर लेना है, इस तरह देखे इसको पकते वे लगबग 4 मि मिनट तक और पका के लेते हैं, कुल मिला के बत्वा को अमने 5-6 मिनट तक ही पका के त्यार किया, ओवर्गू की इसको बिलकुल नहीं करिएगा, गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं, जब तक ये ठंडा होता हमने इसकी स्टफिंग की त्यारी कर लेनी, 500 ग्राम बत्वा के इसको बना के त्यार करेंगे, गैस पर हमने एक पैन रगती है, पैन करम हो गया, तो इसके अंदर लगपक 1-5 ट्यूबे स्पून तेल डाल देते हैं, पर तेल थोड़ा सा जादा पढ़ गया, तो इस सारे तेल को निकाल देते, जिफ एक ट्यूबे स्पून तेल को रहने तेल अच्छी तरह से गरम हो गया, तो इसके अंदर 1-5 ट्यूबे स्पून जीरा डाल देती हैं, तीन से चार पीस हमने हरी मुझ ली थे, इसको बारे टुक्रे में काटके इस तरह से त्यार कर लिया, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं, चौथाई ट्यूबे स्पून ह मिला के त्यार कर लिती हैं, उसके बाद इसके अंदर हमने थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दिया, धनिया पत्ता और नमक डालते से में वीडियो सूट नहीं हो पाई, इस तरह से देखिए मसालापन के त्यार हो गया है, अब हमने गैस की फ्लेम को बंद कर देना है, पूरे बथवा को डाल दिती है, अलग से इसके अंदर हमने किसी पानी को पयोग नहीं किया, जो बथवाला पानी उसी पानी के त्वरा इसको पीज के त्यार कर लिती है, एक ठाली के अंदर लगपग, 200-300 ग्राम के करीब अपने गियों का आटा लिया, इसके अंदर पूरे पानी को डालके अंदर से जार को भी साफ करके पूरी पानी को इसके अंदर डाल दिया अब अपने आटे को गुत की त्यार कर लेना है। आधी कटोरी अपने गेहुं का आटा ओली है पर एक बार की मोय को अड kuin हड़ा, थोड़ा करके इसको डाल दीते हैं। इतना आठा बच गया लगपक 2-3 टेबे स्पून, तो कुल मिला कि इसके अंदर लगपक 300-300 ग्राम करीम हमने आठे को उप्योग किया है, अब 2 टेबे स्पून सफेद वाली तेल डाल देते हैं, और 2 टेबे स्पून तेल को डाल के, अच्छी तरह से 3-4 मिनट तक आठे को गूत के त्यार कर लेती हैं, एक पर आपने इस तरह से पराठे को बना के त्यार कर लिया, तो ये पराठे क्रेश्पी आपको बहुँच ज़्यादा पसंद आएगी, इस पूरे आठे को एक दूसी थाली के अंदर निकाल के रख देती हैं, पांच मिनट बाद इसका पराठा बनाना शूर करते हैं, थाली के अंदर हमने थोड़ा सा सूखा आठा निकाल लिया, और एक मीटियम साइज के इसके अंदर से लोई को निकाल लिया, आज हमने बद्वा का श्टप पराठा बना के त्यार करते हैं, और इस तरह देखें एक पिस्टी को ना पराटा बन के तियार हो गया, अब हमने चौरस पराटिए को बना के तियार कर लेना है, इसके लिए भी हमने एक medium science के लोई को निकाल लिया और इसको गोल पेड़ी की तरह बना के तियार कर लेती है, उसके बाद इसके उपर थोड़ा अलट पलट के इसको चौरस सेप में बना के त्यार कर लेते हैं। इस तरह देखे चौरस सेप के बन के त्यार हो के इसके उपर भी तुछास हमने सूखाटा लगा के और इसको पराठी को बना के त्यार कर लेते हैं। और दूसरा पराठा हमने चौकोर सेप में बना के त्यार किया, अब तीसरी पराठी को बना के त्यार कर लेती हैं, जो हमने आलू की स्टफिंग के त्वरा बना के त्यार किया है, इसके लिए एक मीट्यम सैज की लोई को लिया, एक छोटी कटोरी की तरह बना के त्यार कर ले कवर करने के बाद दोनों तरब से अच्छी तरह से दबा देती, थोड़ा सा सूखा अटा लगा के, हलके हाथों से इस पराठी को बना के त्यार कर लेती हैं, इस तरह से देखिए आलू के पराठी बन के त्यार होगे, बहुत जादा मोटे नहीं, बहुत जादा पतले नहीं, हमने चौरस पराटा तीगोना पराटा भी बना के त्यार कर लिया अब एक मीडियम साइच की लोई को लेते हैं और इसके त्वारा एकटम से गोल पराटा बना के त्यार कर लेते हैं इस तरह से लोई को हमने फैला लिए उसके इपर थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं कुछा से सुख अंटा लगा कि ईसको कवर कर लेते ईं और कवर लाद इसको भी एक तम गोल रोटी की तरह बनाके तैय feder कर लेता हैं आप इसकी तवारा कोई भी पराठा बनाके तैया करेंगी , अब हमनेरी इस सभी पराठो को सेख की तैयार कर लेन दो इसके लिए गैस पे पहले इमने तवा रख दिया तवा गरम हो गया तो इसके उपर तिकोनी पराठी को डाल दीती हैं एक मिनट तक इसको हमने एक तरफ से सेख नहीं दिया फिर पलट दीती हैं दूसरी तब से भी हमने तेल को लगा लिया और इस तरह देखे पराठा अच्छी तरह से फूल के तयार हो गया है जब तवा गरम हो गया तो उसके बाद हमने गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया पूरे पराठी को हमने गैस की मीडियम फ्लेम पे सेख के तयार करना है इस तरह देखे तीकोना पराठा फूल के तयार हो गया इसको दोनों तरफ से से ख लिए इसको हटा दीती है और दूसरा चौरस पराटा भी इसी प्रोसेस के दोरा हमने सेख के त्यार कर लिना है अब पराटा एक तरब से सेख गया तो इसको पलटती है इसके उपर तेल को लगा लिती है अलटते पलटते दोनों तरब से पराटे को हमने सेख के त्यार कर लिना है इस तरह देखें ये पराटा भी फूल के तयार हो गया है इसको भी प्लेट के अंदर निकाल के रख लेते हैं अब हमने आलू आले पराटे को सेख के तयार कर लेना है उस पराटे को भी हमने तवे के उपर डाल दिया और इसको भी हमने gas के medium flame पे सेख के तयार कर लेना है सभी पराठे अच्छी तरह से full के तयार होंगे अगर आप आटी को अच्छी तरह से गूत के तयार करेंगे इन चोटी-चोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो पराठे एक तम से perfect बन के तयार होती है और देखे आल़ु का पराठा भी बन के तयार होगा इसको भी एक प्लेट के अंदर निकाल के रख लेती हैं अब हमने जो रुटी की तरह पराठा बना के तयार के इसको भी शेक तयार कर लेते हैं ये भी पराठा एक तम से fully fully बन के तयार होए है इसी प्रोसेस के तोरह बाकी पराठी को हमने आलू के तोरह इस्टप करके बना के तयार के लिया और इस तरह देखे बत्वा के सारी पराठी को हमने बना के तयार के लिया आपके लिए जो भी तरीका एजी हो आप उसी तरह से बत्वा के पराठी को बना के तयार कर सकते दहिक साथ, चटनीक साथ, सबचिक साथ खाना पसंद करें सभी साथ इसका स्वाथ बहुत अच्छा आता है रिस्पी अच्छी लगी तो लाइक से और सब्सक्राइब करें स्वाथ की साथ सेहत का पूरा ध्यान रखें हिल्दी बनाए हिल्दी खाए आप तिम तक कीमती समय निका के हमारे वीडियो देखा इसके लिए आप सभी के बहुत बहुत धन्वाद बहुत बहुत शुक्रिया